इंग्जाइटी या चिंता रोख बिना दवाई का अच्छा करो इसलिए हमारे पास में काफी कॉल्स आते रहते हैं कि लोग बलते हैं जो मेडिसीन चालू है वो मेडिसीन या दवाई हमको बंद करनी है और आपसे बिना दवाई का इलाज होंगा तो ही कुरून दें करो तो ठीक है प्रॉब्लम नहीं है तो आईए आपका स्वागत है मेरा ना में डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुझी तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं तो आपको भी बताऊंगा मैं एंग्जैडी के बारे में चिंता रोग एंग्जैडी होती क्यों है चिंता होती क्यों है चिंता इसलिए होती कि फ्यूचर में भविश्य में कुछ तभी चिंता का विश्य सामने उसको आता है कि भविश्य में अच्छा नहीं होगा यहां प पांकरब से हो गई जो भी हो गया वो पास में हो गया तो वो हम फ्यूचर में डालते हैं सामने आ जाता है और जहां वहां हम फ्यूचर के बार में फिर सोचते रहते हैं कि फ्यूचर में भी ऐसा ही होगा जो अतित में हुआ था जो पास में हुआ था तो जब आते हैं उनको पहले उनकी हमारे से हमारे सेटरी आप manager है सब्षमाmost मोसेrim हिंसेशं certains 2013 एक मेंसवेंस कि उसके और नापते This उस नापते हैं में सबाब काफी सारे डिप्रेशन बड़े तो बच्चों को बुलाते हैं और उनके साथ में common sitting भी लेते हैं कुछ तभी past में हुआ वहाँ वो sensitized हो गया उसका subconscious mind हो है वो sensitized हो गया sensitivity आ गई उसको और वहाँ से फिर उसकी चिंता शुरू हो गई सबसे पहले आपको डर कहा लगा अतीद में कुछ साल पहले आपको क्या ऐसा हुआ कि आपको अगदम डरे वे इंसान बन गए फिर आपने वहाँ क्या निरने लिया क्या आपने decision लिया कि भविशमय में कैसा बनूंगा हो सकता है कुछ तो भी ऐसी घटना हुई बहुत कुछ तो भी बड़ा हाथसा हुआ वह एकदम उससे मतलब दिल की चोट उससे पहुँच गई और वहां से फिर आगे चिंता का विशे बन गया तो महां पुछते कि बहुत किसके साथ में जंजट जगड़ा हुआ था किसके साथ में आपने दुश्मिनी की थी किसने आपको दुख पहुँच आया था क्या किस साथ में संबन नेदी खराब है मा के साथ में पिताजी के साथ में संबन नेदी खराब है मतलब उनको उन्होंने मुझे मेरा अच्छा नहीं किया उनके बारे में दिमाग में बहुत सारी किर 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 है उन्होंने मुझे जो जैसा पालन पोशन करना जैसा पालन पोशन दो परश्ड है एसा काफी सारा जो इनकम्पलीशन माबाब के बारे में तो इनकम्पलीशन के बारे मुझे रहते हैं और मतने कि चलो माबाब से बात करो वह कंप्लीट कर दालो क्यों कि माबाब मैश किया वो किया उन्होंने उनका बेस्ट दिया अब जो हूआ आप अब हंदी आपने को परसीव किया जैसा उसको ना पाजलो समझ लिया अभी जो भी हो बाएं बाव करो या उनसे माफ्य माणो जो भी आपने भी तक खुंदस बना के रखी तो वह दी वह करते है तो काफी तो काफी लोगों को र्लीव मिल जाता है फिर मत्सर है, द्वेश है किसके बारे में, और जगडा जंजे दुआ है, फिर competition है, तुलना करना है, competition करने का है, और उसमें फिर बहुत tension आता है, चिंता आती है, तो वो एक करना हो सकता है, लोगों के प्रती प्यार नहीं होना, अपने आपके उपर प्यार नहीं होना, लोगों को forgive or forget, मतलब लोगों को माफ नहीं करना और खुद को भी माफ नहीं करना, तो वो लोगों से मतलब दूर दूर हो जाते रहते हैं, अलग-अलग से पढ़ते रहते हैं, आइसोलेट हो जाते हैं, फिर उसमें प्राब्लम आजाता है, तो लोगों को माफ नहीं करना, खुद को माफ नहीं करना, माफी नहीं मंगना लोग से अधि उनकी गलती है तो माफ करदा लो, अपनी गलती उनसे है और संबन बिगड़ गए तो माफी मांग लो, जो भी करना हो, तो ऐसी चीज़े काफी सारी होती है कि से टेंशन और इंसाइटी आती है, फिर हम बोलती कि असफ़लत आपको कहा कहा आ सकती है, उसके बारे में चिंता है, चलो वो लिख के रखो, असफ़लत आए तो क्या बुरे से बुरा क्या होंगा, वर्स कम वर्स क्या होना, वो देखो, फिर कहा कहा आप जूटा जिंदगी ज जो भी कुछ है, छुपा-छुपा कि यदि आप जिंदगी जी रहे है, तो उसमें बहुत टेंशन आता है, एंसाइडी होते हैं, तो जो भी कुछ है, वो अथेंटिक है, प्रमानेकर से जीवन जी रहे है, तो इस तरह से हम उंको काउंसिलिंग करते हैं, आप भी हमें जो मिशन है, वो यह है कि मेंटल हेल्फ और एवरिवन, सब के लिए मानसिक स्वांस्त्य और एडिक्शन फ्री इंडिया, शराब मुक्त भारत, वेसन मुक्त भारत, यह वीडियो आपको अच्छा लागा, तो जो लोगों को शेर को, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ताकि मेरे वीडियो की नुडिजन आपको सबसे पहले बार आ जाएंगे, और हमारे मिशन में आपका भी हाथ लग जाएंगा, आप भी पार्टनर जाएंगे, थैंक्स पर वाचिंग, जा einzel अपका बारा, गुर जा बाएंगे, तो सरफ लग जाएंगे हाथ लोगों को, से जाल जाएंगे, जाल आएंगे, भी टूंगे, और हमाने, एमारे मजजने टूले में एलाय खिरो tryby क करनके ले जाएंगे, भी पलमजने में आपका अले एंट करो, तो जाएंगे, तो